हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका अपना YouTube channel A S K Azad में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बतलाने जा रहा हूँ समास का सेकंड पार्ट, जो आपके आने वाले एग्जाम में इम्पोर्टेंट हैं। इनके पिछला वीडियो में बतलाए थे समास में अव्ययीभाव समास के बारे में, और इस वीडियो में बतला रहे हैं तत्पुरुष समास के बारे में। देखिए तत्पुरुष समास क्या है। ये जो वीडियो होगा शॉर्ट ट्रिक होगा समास को पहचानने का, जिससे आप कम समय में ज़्यादा मार्क्स ला सकें। तत्पुरुष समास के दो भागों में बांटा गया है। पहला है व्यधिकरण तत्पुरुष समास और दूसरा है समानाधिकरण तत्पुरुष समास। लेकिन कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है कि तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं, तो अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा तो तत्पुरुष समास के भेद आप कहिएगा छह भेद होते हैं। ये छह भेद: द्वितीय तत्पुरुष, तृतीय तत्पुरुष, चतुर्थी, पंचमी, छठी और सप्तमी तत्पुरुष। ये आपका होता है तत्पुरुष समास के छह भेद। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछेगा कि व्यधिकरण तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं, तो आप बताइएगा आंसर दो भेद। कितना भेद व्याधिकरण के? दो भेद बताइएगा। पहला हो गया विभक्ति तत्पुरुष और दूसरा हो गया नञ तत्पुरुष समास। अब यहाँ जानते हैं कि विभक्ति तत्पुरुष को भी बांटा गया है छह भाग में: द्वितीय तत्पुरुष, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। यानी विभक्ति तत्पुरुष को भी छह भागों में बांटा गया है। फिर दूसरा पार्ट था नञ तत्पुरुष, जिसको आप जानते हैं नए समास के नाम से।
फिर तत्पुरुष समास का दूसरा पार्ट है समानाधिकरण तत्पुरुष समास, जिसका दूसरा नाम होता है कर्मधारय समास। यानी समानाधिकरण तत्पुरुष समास का ही दूसरा नाम है कर्मधारय समास। क्वेश्चन को पूछेगा समानाधिकरण तत्पुरुष का दूसरा नाम क्या है, तो आंसर क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास। और कर्मधारय समास का एक भेद होता है द्विगु समास। वो है कौन समास? द्विगु समास, जो आप अलग से पढ़ते होंगे। इसी तरह से आपको बतलाए थे स्टार्टिंग में ही कि समास का चार भेद होती है, अव्ययभाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। और बाकी जो एक्स्ट्रा समास आता है जो सब देख रहे होंगे, द्विगु समास आ गया, कर्मधारय आ गया, नञ तत्पुरुष आ गया, ये तत्पुरुष आ गया, तो छवों में आ गया। तो अब इसके बाद ये तो हो गया वर्गीकरण सभी का। अब इसके बाद समझेंगे, पहला क्वेश्चन तो यहाँ से उठेगा कि व्यधिकरण तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं, तो दो भेद। दूसरा क्वेश्चन तत्पुरुष समास का कितना भेद होता है, तो रियली में होता है दो, लेकिन आपको टेंथ के अनुसार पढ़ना है सिक्स तत्पुरुष समास, यानी विभक्ति तत्पुरुष वाला हो जाएगा छह गो। फिर इसके बाद समझते हैं कि तत्पुरुष समास को पहचाने कैसे। अगर एग्जाम में आ जाए तत्पुरुष समास तो उसको पहचाने कैसे। तो तत्पुरुष समास में अभी मेन लेके चलिए मुख्यतः ये विभक्ति तत्पुरुष समास को, इसमें कैसे पहचानेंगे? तो पहचानने का नियम है कि अगर आपको समास में तो दो पद होता है, एक समस्त पद, एक समास विग्रह। तो समस्त पद में अगर आपको दोनों के दोनों संज्ञा रहेगा, माने संज्ञा एक ही को रहेगा और उससे रिलेटेड शब्द रहेगा पीछे, उसी से रिलेटेड शब्द, उसी से संबंधित शब्द रहेगा पीछे, तो समझिएगा कि तत्पुरुष समास का उदाहरण है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, गोहितम, गोहितम, तो गोहितम जो कहते हैं, तो गोहितम माने गो मन हो गया गाय, हितम मन हो गया उसका भलाई, माने गाय के लिए भलाई, तो गाय संज्ञा, इस कारण से हो गया तत्पुरुष समास। अब विग्रह करना है तो विग्रह करने के बाद बतलाते हैं तुरंत। तो अगर हमको तत्पुरुष समास पहचानना होगा तो सबसे पहला पद देखेंगे क्या? संज्ञा।
फिर आपको ये तो समस्त पद में पहचानिएगा। अगर आपको विग्रह किया हुआ रहेगा, समास विग्रह, समास विग्रह किया हुआ रहेगा तो क्या करेंगे? समास विग्रह किया हुआ रहेगा तो देख रहे हैं ना यहाँ द्वितीय विभक्ति से लेकर सप्तमी विभक्ति तक, यही आपको समास विग्रह में स्टार्टिंग में लगा हुआ रहेगा। माने पूर्व पद स्टार्टिंग जो कहते हैं ना, पूर्व पद स्टार्टिंग जहाँ से स्टार्ट होता है वहीं वहीं से उसी में आपको चाहे द्वितीय विभक्ति लगा रहे, चाहे तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, इनमें से कोई भी एक लगा रहे तो समझिएगा कि वो कौन समास का उदाहरण है, तत्पुरुष समास। जैसे एग्जाम्पल देखिए, ये किस में रहेगा, समास विग्रह में। और समस्त पद में सिर्फ दिखेगा आपको संज्ञा, पहला पद क्या रहेगा, जैसे गबे, गबे हितम, तो गबे हितम रहेगा तो आप कैसे पहचानिएगा, तो गबे हितम रहेगा तो समझ जाएंगे। ऐसे देखिए फिर मिटा गया गबे हितम, तो गबे हितम रहेगा। देखिए गबे में चतुर्थी लगा हुआ है गो से, तो इस कारण से हो गया ये तत्पुरुष समास। और भी देख लेते हैं, जैसे कि कृष्ण श्रीतः, कृष्ण श्रीतः, तो कृष्ण श्रीतः कृष्ण हो गया और श्रीता मैंने आश्रित हो गया, कृष्ण को आश्रित, तो आंसर हो गया तत्पुरुष समास। ये कृष्णेन हो जाएगा, कृष्ण कृष्णम, कृष्णम आश्रितः श्रितः, तो हो जाएगा क्या, कृष्ण को आश्रित। या भूताय बलि रहेगा, भूताय बलि, तो जीवों के लिए बलि, जीव के लिए बलि, तो ये देखिए चतुर्थी विभक्ति लगा हुआ है तो हो जाएगा तत्पुरुष विभक्ति तत्पुरुष। तो समझ रहे होंगे कि लगभग अब तत्पुरुष समास सबको पहचाना जाएगा, इतना विभक्ति लगा हुआ रहेगा तो। अब देखते हैं नए तत्पुरुष समास में, नए तत्पुरुष समास को कैसे पहचानेंगे। तो नए तत्पुरुष समास को पहचानने के लिए सबसे पहला टर्म कि अगर आपको समस्त पद में, अगर आपको समस्त पद में, याद रखिएगा किसमें, समस्त पद में स्टार्टिंग में आ, पूर्व पद में अगर आ लगा होगा तो आप समझ जाइएगा कि नए तत्पुरुष समास का उदाहरण है। सिर्फ आ, आ नहीं, अगर आ आएगा तो अब ये भाव समास हो, जैसे पढ़ूंगा जीवनम, तो आ नहीं रखना है, क्या रखना है? आ रखना है। यही ध्यान रखना है कि अगर समस्त पद में स्टार्टिंग में आ मिलेगा तो हम कहेंगे कौन समास? नए तत्पुरुष समास। लेकिन ये तो समस्त पद की बात हो गया। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, अधर्म, अधर्म, तो अधर्म हो गया तो आगे आ लगा हुआ है तो हो जाएगा नए तत्पुरुष समास। उसी तरह से और देख लेते हैं, अनर्थ, तो अनर्थ हो गया, अनादि हो गया, इसमें अनिश्वर हो गया। तो ये जितना भी देख रहे हैं आगे आ लगा हुआ है तो हो जाएगा नए तत्पुरुष समास। अगर आपको समास विग्रह में करके दिया हुआ है तो कैसे पहचानेंगे? किसमें? समास विग्रह, समास विग्रह में करके दिया हुआ है तो समास विग्रह में अगर है तो स्टार्टिंग में ना लगा रहेगा, ना, और पीछे कुछ भी लिखा हुआ रहेगा, जैसे ना धर्म या और भी कुछ रहेगा लिखा हुआ, ना अर्था, या स्टार्टिंग में ना लगा रहेगा, पीछे फिर अर्था धर्मा कुछ भी लगा हुआ रहेगा, ना अर्था ना धर्मा ना आदि, इस तरह से लगा हुआ रहेगा तो समझ आएगा कि नए तत्पुरुष का ही उदाहरण है। तो क्या लगा रहेगा? ना से। अगर ना से लगा हुआ है समास विग्रह में स्टार्टिंग ना रहेगा तो भी नए समास, समस्त पद में स्टार्टिंग में आ रहेगा तो भी नए समास। समझ रहे हैं? अब इसके बाद समझते हैं समानाधिकरण तत्पुरुष समास। समानाधिकरण तत्पुरुष समास में इसी का दूसरा नाम क्या है? कर्मधारय समास। तो कर्मधारय समास को कैसे पहचानेंगे? कर्मधारय समास को पहचानने के लिए शॉर्ट ट्रिक एक ही है कि अगर पहला पद विशेषण रहेगा, पहला पद अगर विशेषण मिल जाए कर्मधारय समास हो जाएगा। जैसे देख लेते हैं, महापुरुष या नीलोत्पलम, नीलोत्पलम, नीलोत, जैसे नीलोत्पलम हो गया तो नीला कमल हो गया। तो ये समझ जितना भी देख रहे हैं सर्व कर्मधारय समास हो जाएगा। जैसे शीतल छाया हो गया, ये भी कर्मधारय समास हो जाएगा। तो कर्मधारय समास पहचानने के लिए आपको पहला पद विशेषण होना चाहिए। अगर विशेषण हो जाएगा तो कर्मधारय समास हो जाएगा। विग्रह करने का बाद क्या है, तो विग्रह करने वक्त इसमें कुछ नहीं करेंगे, जैसे लिखा हुआ वैसे ही लिखा जाता है। ऐसे महान पुरुष, महापुरुष, तो महामन होता है महान, तो महान पुरुष, महान अन्य हो जाएगा पुरुष। फिर आप देखते हैं द्विगु समास। द्विगु समास में क्या होता है? द्विगु समास में कहता है कि संख्या पूर्व द्विगु, माने पहला पद संख्यावाची शब्द होना चाहिए। अगर पहला पद संख्यावाची शब्द होगा तो हम कहेंगे कि द्विगु समास का उदाहरण है। जैसे देखिए पंचवटी, त्रिलोकी, या और भी देख सकते हैं त्रिभुज, चतुर्भुज, यानी जहाँ संख्या से स्टार्ट हो तो समझ जाइएगा कि द्विगु समास है। तो देखिए मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ एक बार तत्पुरुष समास को। पहले बतलाएं कि तत्पुरुष समास के क्वेश्चन अगर पूछेगा कितने भेद होते हैं तो आंसर बतलाएगा छह भेद। अगर पूछेगा व्यधिकरण तत्पुरुष समास से कितना भेद होता है तो दो भेद, कौन कौन, विभक्ति और नञ तत्पुरुष समास। विभक्ति तत्पुरुष समास को पहचानने के लिए बताएं कि पहला शब्द संज्ञा होना चाहिए, दूसरा शब्द उसी से रिलेटेड होना चाहिए। फिर आपको बतलाएं कि अगर विग्रह किया हुआ रहेगा तो कोई भी विभक्ति का शब्द रूप रहेगा पहला शब्द में, पहला, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी जो भी रहेगा, द्वितीय से लेकर सातवीं विभक्ति तक लगा रहेगा, तो समझिएगा आप कि वो तत्पुरुष समास का उदाहरण है। अब नए समास में समझते हैं तो बतलाए नए समास में क्या स्टार्टिंग में अगर समस्त पद में आ रहेगा तो हम कहेंगे नए तत्पुरुष समास, लेकिन समास विग्रह में स्टार्टिंग में ना मिलना चाहिए। अगर ना मिलेगा तो हम कहेंगे नए तत्पुरुष समास है।
फिर बताएं समानाधिकरण तत्पुरुष समास के दूसरा नाम कर्मधारय समास, यानी समानाधिकरण तत्पुरुष समास का ही दूसरा नाम क्या है? कर्मधारय समास। और कर्मधारय समास के एक भेद द्विगु समास। तो कर्मधारय समास का पहचान होता है कि अगर पहला पद विशेषण आ जाए तो कर्मधारय समास हो जाएगा। दूसरा पद कुछ भी आवे, मेन अभी पहचानना काम है, एग्जाम है नज़दीक में, इसका आंसर बहुत शॉर्ट बतला रहे हैं जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं हो समास को पहचानने में। यानी कर्मधारय के लिए पहचान के लिए क्या हो गया कि पहला विशेषण दूसरा कुछ भी हो, जिससे महा तो विशेषण है, शीतल तो विशेषण है। तो इसी तरह से पहला पद विशेषण हो जाएगा तो हम कहेंगे कर्मधारय समास है। द्विगु समास का पहचान बताएं कि अगर द्विगु समास होगा तो पहला शब्द पूर्व पद आपको संख्यावाची शब्द होना चाहिए, चाहे एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, कुछ भी हो। जैसे पंचवटी, त्रिभुज, चतुर्भुज, त्रिलोकी, इस तरह सबको होगा द्विगु समास में। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को यह वीडियो समझ में आ गया होगा। तो अगर समझ में आया होगा तो आप इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और कमेंट में बतलाएं कि वीडियो कैसा लगा। तो इसके अगला पार्ट जल्द ही आने वाला है, थर्ड पार्ट समास का, जिसमें आपको बतलाया जाएगा द्वंद्व समास का पहचान और बहुव्रीहि समास का पहचान शॉर्ट में ही, जिससे आपको एग्जाम में, आने वाले एग्जाम में फ़ायदा कर सके। Thanks.